गुजरात, एक लाग 96,000 किलो मीटर में फेला एक एस स्टेट जिसकी पॉपलेशन 60.4 मिलियन है पटेल कम्यूनिटी के लोग यहाँ पर सिर्फ 12-14% हैं लेकिन फिर भी 1913 से लेकर पटेल गुजरात की सबसे बड़ी सोशल एकॉनमिक फोर्स बनी हुई है और अगर मैं बात करूँ USA की तो यहाँ पर इंडियन्स की पॉपलेशन सिर्फ 1% ही है और इस 1% में भी पटेल्स की पॉपलेशन तो मुठी भर है लेकिन आपको यह जानकर हिरानी होगी कि USA के 50% से भी जादा होटेल बिजनिसे को पटेल्स ही ओन करते हैं इन फैक्ट USA में रहने वाले एक पटेल एक एवरेज अमेरिकन से भी जादा पेसे कमाता है लेकिन यह हमेशे से ही इतने अमीर नहीं थे और नहीं इनका फेलाव इतने दूर दूर के देशों में था तो आखिर क्या है इनकी हिस्ट्री और गुजरातियों में जादा तर पटेल्स ही इतने अमीर क्यों होते हैं चली थोड़ा जान लेते हैं इस बारे में लेकिन फिर यूगांडा में एक तानशा आया और उसने उनकी सारी संपत्ति छीन ली और रीजन उसने ये दिया कि ये लोग हमारी देश का पिसा बाहर ले जाने की फिराक में हैं तो इस वज़े से उनको मजबूरन देश छोड़कर भागना पड़ गया जब पटेल्स यूगांडा से बाहर निकले तो उन्होंने कुछ पेसे चोरी छुपे बचा कर रखे हुए थे और उन पेसों को लेकर वो सीधा अमेरिका पहुँच गए ये वो टाइम था जब अमेरिका और अरब देशों में कुछ अन्बंसी चल रही थी जिसके वज़े से वहां से पेटरोल और डीजल के दाम बहुत ज़ादा बढ़ गए थे और इसी के चलते वहां के लोग बहुत कम ट्राइवलिंग कर रहे थे अब इस तरह से जब ट्राइवलिंग अगेरा पर इफेक्ट पढ़ा तो इंडिरेक्टली इससे बाकी चीज़ों पर भी फर्ग पढ़ना शुरू हो गया वहां हाईवे के आसपास के होटेल्स जिनने वहां पर मोटेल्स कहा जाता है उन लोग का धंदा तो जैसे मानों एकदम ही ठप पढ़ गया जिस वज़े से उनके ओनर्स उन मोटेल्स की एमाई तक भढ़ नहीं पा रहे थे तो गौर्मेंट ने इस चीज़ पर आक्शन लिया और पेसे ना भढ़ने के वज़े से उन मोटेल्स को आक्शन करना शुरू कर दिया अब पटेल्स अमेरिका तो पहुँच गए थे बट वहाँ पर भी उनको बहुत दिक्कते हो रही थी उस टाइम पर उनके पास मेंली दो बड़ी दिक्कते थी पहली तो ये कि उनको रहने के लिए एक घर की ज़रूत थी और दूसरी ये कि उनको एक रोजगार भी चाहिए था पर यहाँ पर तो उनको दोनों में से कुछ भी नहीं मिल रहा था लेकिन फिर उनका दियान इन आक्शन्स पर लगे हुए मोटेल्स की तरफ गया क्योंकि वहाँ पर अब सब को ये पता चल चुका था कि मोटेल्स के बिजनिस की हालत कितनी नीचे गिर चुकी है तो कोई भी अमेरिकन उन मोटेल्स को आक्शन में भी खरीदने को तयार नहीं था गौर्मेंट के पास अब बस यही आप्शन रहे गया था कि जैसे तेसे करके ये ओने पोने दामों में बस बिक जाए पोटेल्स ने सोचा कि क्यों ना इस बिजनिस में घुसा जाए और वेसे भी गौर्मेंट एंड मोटेल्स को वेसे ही बेकन को तयार है तो उनके लिए अभी मोटेल्स को खरीद लेना एक राइट टाइम लगा उनके मन में बस यही था कि ये जितना भी रेसेशन चल रहा है ये कुछी टाइम का है इसके बाद तो चीज़े वापस से नॉर्मल हो जाएंगी और लोग फिर जब वापस से ट्रावलिंग करना शुरू कर देंगे तो होटेल के बिजनस में भी प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा लेकिन कहीं भी पेसा लगाने से पहले उनका एक रूल था जिसे वो जरूर फॉलो करते थे और वो रूल ये था यानि कि वो जब भी कहीं पर इन्वेस्ट करते थे तो हमेशा उनका यही रहता था कि कम से कम रिस्क पर जादा से जादा प्रॉफिट बने और यहीं उनका धंदो स्टाइल भी था कि रिस्क तो बहुत कम चाहिए बट प्रॉफिट जादा चाहिए और मोटेल के बिजनस में उन्हें ये मौका दिख रहा था उन्होंने एक दिन अक्पार में ये देखा कि 5000 डॉलर्स की डाउन पेमेंट पर 20 रूम का एक होटेल मिल रहा है तो इस वाले ओफर को वो देखते ही उतावले हो गए उन्होंने अपने जानने वालों से मिन्नते करके जैसे जैसे उनसे उधार पकड़ा देन फिर जादा देन ना करते हुए उन्होंने फोरन वो होटेल खरीद लिया यहां से अब उनका गुजराती दिमाग और दोड़ना शुरू हुआ उन्होंने अपना कैश फ्लो कम करने के लिए वहाँ पर काम कर रहे सबी लोगों को जॉब सही निकाल दिया और पूरी फैमली मिलकर होटेल का सारा काम करने लगे उन्होंने अंदाजा लगा लिया था कि उनकी फैमली को रहने के लिए सिर्फ तीन ही रोम्स काफी है और वर्कर्स को उन्होंने और लेडी निकाल दिया है तो इनके लिए कोई घाड़े वाला सोदा तो यहां था ही नहीं यहां पर कम रेट से अट्राक्ट होकर काफी लोग उनके होटेल में आने लगे और इस तरह उन्होंने एक loss making business को profit making बना दिया अब तक यह सिर्फ एक होटेल मैनेज करते थे इसके बाद फिर उन्होंने और होटेल्स करीदने शुरू कर दिये और देखते यह देखते USA के 50% होटेल्स के यह honor बन गए अब इन्होंने इस बीच क्या क्या किया किन-किन strategies को यूज किया इवन कौन-कौन से rules follow किये यह सारी बाते कुछ points के थुरू अब हम आगे जानने वाले हैं तो पहला rule कहता है कि buy existing business मतलब कि जो business पहले से चल रहा है उसको आप भी buy करो ताकि आपको उस business में ज़ादा time और effort न देना पड़े कई गुजरातियों का ऐसा मानना है कि अगर हमें एक नया business start करते हैं तो सबसे ज़ादा माईने रखने वाली यहाँ पर सिर्फ दो ही चीज़े हैं एक time और एक effort एंड ये करने के बाद भी एक guarantee नहीं है कि आपको ये business बढ़ेगा या फिन नहीं इसलिए वो existing business पाई करना ज़ादा प्रफर करते हैं इसका सीधा से example है गोतम अडानी गोतम अडानी एक ऐसे गुजराती हैं जो कुछ time पहले दुनिया के तीसरे सबसे अमीर इनसान बन गए थे उनकी net worth अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ 138 billion dollars है और इनके business model को अगर आप follow करो तो ये भी ये ही rule follow करते हैं यानि कि इनके पास इतना सारा capital होने के बाद भी ये innovation की तरफ नहीं गए बलकि इन्होंने वे से business को खरीदने start किया जो पहले से ही market में जलवा भी खेर रहे हैं चाहे वो कोई airport हो या कोई नूर food हो, cement हो या कोई news channel हो इन्होंने सारे के सारे existing business को ही buy किया है क्योंकि इन्हें पता है कि अगर वो किसी ऐसी company को खरीदेंगे जो पहले से ही market में है और लोग इसको पहले भी use करते थे और अब भी use करते हैं तो company खरीदते ही इसका profit पहले दिन से ही होना शुरू हो जाएगा नमबर टू इस, invest in simple business simple business से मेरा मतलब ये है कि एक ऐसा business जिसका rate of change काफी slow हो और जिसके business model को आसानी से समझा जा सके Warren Buffett बोलते हैं कि अगर आपको अपने business को describe करने के लिए एक paragraph से जादा लग रहा है तो वो business एक simple business है ही नहीं इसलिए सबसे पहले तो आप एक simple business find out करो दिन आप ये देखो कि उस company का rate of change कैसा है मतलब कि वो business कुछ सालों में बंद होने की कगार पर ना आ जाए For example, Coca-Cola और McDonald's आज से 20 साल पहले भी थे और आज भी है और बहुत जादा चांस है कि आने वाले 20 सालों तक भी वो एसे ही मौजूद रहेंगे लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं बात करूँ TikTok, Chat GPT, Instagram और Facebook जैसी चीज़ों की तो इनका rate of change काफी हाई रहता है अब आप मेंसे कुछ लोग शायद यह सोचो के चलो Facebook तो ठीक है पर Instagram और Chat GPT यहां के से आ गए यह तो जब से आए हैं तब से ही काफी ग्रो कर रहे हैं तो देखो लगबग 20 साल पहले यहू और Orkut के बारे में भी लोग यही सोचते थे बड़ा जिन दोनों को ही इंटरनेट पर पूछा तक नहीं जाता इन फैक्ट कुछ लोग तो इनका नाम भी पहली बार सुन रहे होंगे क्योंकि इसी चीजों का कुछ नहीं पता होता कि कब गवर्मेंट किसी पॉलिसी को चेंज करते और ये डिरेक्ली इससे एफेक्ट हो जाएं इसलिए वेसे बिजनिस में इन्वेस्ट करना समझदारी है जो सिंपल हो और जिसका रेट ओफ चेंज काफी स्लो हो नमबर थ्री इस बाइ बिजनिस विद हैवी डिसकाउंट वारन बफिट की एक स्टेटमेंट है जो बहुत पॉपलर हुई है जिसमें वो ये बोलते है जब सारी लोग लालज में आकर कुछ बले पेमाने पर खरीदने लग जाएं तो आप डरो उस चीज से और जब लोग डर रहे हो तो आप लालजी बन जाओ बेसिकली उन्होंने ये लाइन स्टॉक मार्केट के बारे में बोली थी पर अगर आप देखो तो ये और भी कई चीजों पर अपलाई होती है क्योंकि जब बहुत सारी लोग एक साथ किसी चीज को खरीते हैं तो उसकी डिमांड बढ़ जाती है और जहां डिमांड बढ़ेगी वहां प्राइस तो आटोमेटिकली ही बढ़ जाएगा और जब लोग कोई चीज ना खरीतने चाते हों तो उस चीज की डिमांड के साथ साथ उसके प्राइस भी बहुत घट जाते हैं रिचेड ब्राइसन जो वर्जिन गुरूप के चेर्मेन है वो ये स्ट्राइटिजी को बहुत अच्छे से करना जानते हैं 1978 में जब वो एक आइलेंड खरीदने गए थे तो उसकी सेलिंग प्राइस उनको 6 मिलियन डॉलर्स पताई गई थी तो इस पर मिस्टर ब्राइसन ने कहा कि दखो मैं तो जी इसको 100,000 डॉलर्स में खरीदने चाता हूँ उनके मुसी जब रियल एस्टेट ब्रोकर ने ये बात सुनी तो उनका मोड ही ओफ हो गया उन्होंने मिस्टर ब्राइसन से कहा कि सर ये केसी बात कर रहे हैं आप 6,000,000 डॉलर्स और 1,000 डॉलर्स में दूर तक का कोई रिलेशन नहीं है सोरी में ये आईलेंड आपको सेल नहीं कर सकता आप यहां से जा सकते हैं फिर एक साल के बाद वो डील वापस से उनके पास आई और आप यकीन नहीं करोगे कि एक साल बाद वही आईसलेंड उन्हें 18,000,000 डॉलर्स में मिल गया यानि कि 97% डिसकाउंट पर उन्होंने वो पूरा आईलेंड खरीद लिया और आज वहां पर एक रात रुखने का चार्च 42,000 डॉलर्स है पटेस ने भी अगर आप ध्यान दो तो सेम यही स्ट्राटेजी अपनाई थी जब मोटेल्स के दाम जमीन चुने लगे तो उन्होंने फोरा उन उसको खरीद लिया और वहां के हालाज जब वापस से पहले जिसे हुए तो हुन्होंने फिर खूब प्रॉफिट निकाला नंबर फूर इस धंदो आर्बिटरेज मालोगी कोई जीन्स है जो गुजराट के अंदर धाई हजार में मिल रही है और वही सेम जिन्स मुंबई के अंदर साड़े 3,000 में मिल रही है तो अगर हम गुजरा से 5,000 में जिन्स खरीद कर मुंबई में साड़े 3,000 की बेशते हैं तो यहां से मोटा मोटा हमें 1,000 का profit हो रहा है यहां पर हम एक सस्ती जगे से product उठाकर महेंगी जगा पर बेशते हैं मतलब कि हम दो जगा पर एक ही product के price को compare करके वहां से profit generate करते हैं और arbitrage के इस्तमाल गुजरातियों से अच्छा शायाद ही कोई कर सकता है वो पहले तो अपने कमाई हुए पेशों को save करके रखते हैं और ताक में रहते हैं कि कब उन्हें को यह सब business मिले जहां सस्ते में खरीद कर वो महेंगे में बेच सके नमबर 5 is buy business with moat moat मतलब है competitive advantage यानि कि आपके business में इसा क्या है जो आपको आपके competitor से better बनाता है जिसे मालो जहां आप अभी रह रहे हो वहाँ पर आपके आसपास 4 momos का ठेले है और वहीं से 2 km दूर पर एक और momos का ठेला है लेकिन खास बात यह है कि वो जो 2 km दूर है उसके momos का taste comparatively काफी अच्छा है एक तो उसके ठेले के सामने कोई गंदीगी नहीं रहती बेटने का वहाँ पर इंतिजाम है और वो काफी clean रखता है वो जगा तो अब आप बताओ कि at the end आप कहाँ पर momos खाने जाओगे 90% chance है कि आप उस 2 km दूर वाले के पास जाओगे यही है business mode अगर आप किसी business में invest कर रहे हो तो यह देखो कि उस company का mode क्या है मतलब ऐसा क्या खास है उसमें जो आपके बाकी competitors से उसको अलग बना रहा है और तभी उस काम में घुसो जब आपको आपके mode का अच्छी तरह से पता चल जाए विलिए सारी बाते मैंने आपको Money Spaparai की book दी धंदो investor से बताई है इन सारे points में से कौन सा point आपको ज़्यादा काम का लगा मुझे comment करके ज़रूर बताना बाकि अगर आपको कुछ AC assets के बारे में जानना है जो cash के मुगाबले आपको कई गुना जादा profit दे सकते हैं तो आपके लिए ये वाली वीडियो है तो मिलते हैं अपने उसी वीडियो में तब तक के लिए Stay safe, stay healthy, take care